I am Mandeep, your Pol.Sci teacher from Shri Guru Tegh Bahadur Senior Secondary School, NS9, Ding Road, Sirsa. Dear student, today we are going to start next chapter, Shanti. English meaning बेटे का सब पीस कि शांति क्या है। अभी युद्ध, आतंकवादी हमलों और गुटिया दंगों पर चीखती अखबारें रपटें हमें निरंतर याद दिलाते कि हम अशांत समय में रहते हैं। वास्तविक शांति के दुसाध्य बने रहने की सूरत में ये शब्द अपने में ही काफ़ी लोकप्रिय हो गया है। अब बेटे आधुनिक युग की देखो सबसे बड़ी मांग क्या होती है कि विश्व में शांति बनी रहे, विश्व में शांति की स्थापना। तो शांति है बेटे, एक शांति एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें सभी लोगों को विकास के सम, जो समान अवसर प्राप्त होते हैं तथा किसी प्रकार का सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक शोषण न हो। तो शांति का दो हमारे अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में भी क्या शांति एक महत्वपूर्ण मतलब धारणा मानी जाती है। तो प्राचीन काल से क्या है बड़ी शांति की आवश्यकता अनुभव की जाती रही है। शांति क्या सार्वभौमिक धारणा है। प्राय सभी धर्मों के व्याख्यानों में शांति क्या एक महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त करती जा रही है। विश्व में विकास एवं प्रगति के लिए शांति अत्यंत आवश्यक है। अब देखो इस युद्ध, आतंकवादी हमलों और गुटिया दंगों पर, जैसे कि युद्ध रहित व्यवस्था को शांति के रूप में किस प्रकार से परिभाषित किया जाता है कि परंतु यह उचित नहीं है, केवल युद्ध ही शांति के लिए खतरा नहीं है। शांति क्या एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें सभी लोगों को विकास की क्या समान अवसर प्राप्त हों तथा किसी भी प्रकार का सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक उसका का शोषण न हो। अब देखो शांति के जो तत्व कौन कौन से होते हैं। अब शांति के समर्थकों को कई कोई मतलब कई सवालों को सामना करना पड़ता है। शांति का अर्थ क्या है, आज की दुनिया में इतनी कमज़ोर क्यों है, शांति स्थापना करने के लिए क्या किया जा सकता है। तो जो शांति के बड़े तत्व है, शांति का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है धर्म, मतलब हिंसा शांति का दूसरा सबसे महत्वपूर्ण तत्व है। और शांति का एक अन्य महत्वपूर्ण तत्व है सहयोग। विश्वास शांति का एक अन्य महत्वपूर्ण तत्व है। अब देखो बेटे शांति को बढ़ावा देने में हिंसा की क्या भूमिका होती है। हिंसा क्या करती है, शांति को बढ़ावा नहीं दे सकती। मानवता को देखो आज जिस चीज़ से सबसे बड़ा खतरा है वह क्या है, हिंसा, जो आज व्यक्ति, समाज, राज्य और विश्व के कोने-कोने में क्या व्याप्त होती जा रही है हिंसा। भौतिकता के स्तर पर मनुष्य ने देखो चाहे कितनी भी प्रगति क्यों न कर ली हो, किंतु मानवता के स्तर पर मनुष्य की स्थिति क्या है, बद से बदतर हुई पड़ी है। हमारे देश में देखो बढ़ता आतंकवाद है, अपराधीकरण है, सांप्रदायिक दंगे हैं, फसाद है, लूटपाट है इत्यादि जो सभी घटनाएं किस बात की क्या है गवाह है कि हमारी प्रगति के क्या आयाम कितने व्यर्थ और खोखले हैं। और इन परिस्थितियों में क्या हिंसा कभी भी शांति का माध्यम नहीं बन सकती है। तो बेटे नेक्स्ट है इसमें जैसे नेक्स्ट पेज आपका है इसमें भूमिका। अब भूमिका तो लोकतंत्र, न्याय और मानवाधिकारों की तरह शांति का क्या है, जुमला भी एक तकिया कलाम बन गया है। लेकिन हमें निश्चित ही याद रखना चाहिए कि शांति की वांछनीयता को लेकर यह ऊपरी आम सहमति अपेक्षाकृत हाल फिलहाल की घटना है। अब देखो हमें क्या करना है, शांति को किस प्रकार से बनाए रखना है ताकि हमारे लोकतंत्र में की व्यवस्था क्या सही प्रकार से बनी रह सके। अब शांति और राज्य, अब राज्य समाज में शांत, जैसे राज्य समाज में शांति निम्नलिखित ढंग से स्थापित करता है। फर्स्ट इसमें होता है कि कानूनों का क्या निर्माण करके। अब कानूनों का निर्माण क्या होता है, राज्य क्या करता है, कानूनों का निर्माण करके शांति कायम करने का प्रयास करता है। सेकंड पॉइंट है लोगों के अधिकारों की रक्षा करता है। राज्य के लोगों के अधिकारों की रक्षा करके क्या शांति की व्यवस्था करता है। अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा, राज्य समाज के अल्पसंख्यक वर्गों के हितों की रक्षा करके शांति स्थापित करता है। बाहरी आक्रमण से सुरक्षा, राज्य बाहरी आक्रमण से रक्षा करके भी समाज में क्या शांति क्या स्थापित करता है। तो देखो बेटे, हमारे जो आज की आधुनिक विश्व की मांग ही क्या है, विश्व शांति है कि हमें क्या है, युद्ध रहित व्यवस्था को शांति रूप के रूप में क्या परिभाषित किया जाता है। मैं विश्व में अगर हमें विकास और प्रगति करनी है तो हमें क्या शांति का महत्व समझना चाहिए। तो सबसे पहले कि हमें शांति को बनाए रखना चाहिए, यही मेन है शांति। अब इसमें बेटे दायरे के अतीत में अनेक महत्वपूर्ण चिंतकों ने शांति के बारे में नकारात्मक ढंग से लिखा है। जर्मन दार्शनिक फ्रेडरिक नीत्शे युद्ध को महिमा मंडित करने वाला विचारक था। नीत्शे ने शांति को महत्व नहीं दिया था। उसका मानना था कि सिर्फ संघर्ष ही सभ्यता की उन्नति का मार्ग प्रशस्त कर सकता है। उन्होंने कहा कि हमें क्या शांति से काम नहीं, एक शांति से क्या हमें आज़ादी प्राप्त नहीं होगी, हम हमें अपने हक नहीं मिलेंगे। उन्होंने क्या है, जो युद्ध को मेन माना था कि युद्ध के द्वारा ही क्या कर सकते हैं, हम अधिक से अधिक उन्नति कर सकते हैं। तो बेटे हर चीज़ का सोल्यूशन के युद्ध है, मारपीट ही नहीं होता। अगर हम शांति से कोई काम करेंगे तो उसका सोल्यूशन भी जल्दी ईजिली निकला जा सकता है। तो इसलिए कि इसकी हमें क्या शांति को मेन अपनाना चाहिए। शांति के द्वारा ही क्या हम अधिक से अधिक अपने कार्य कर सकते हैं और अपने अधिकारों को हम सुरक्षित रख सकते हैं। तो वर्त जैसे वर्तमान लोकतांत्रिक राज्यों का ये प्रथम कर्तव्य है कि वे अपने नागरिकों के जीवन में क्या अधिकारों की रक्षा करें। परंतु कई बार ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न हो जाती है कि राज्य को नागरिकों के जीवन और अधिकारों के लिए क्या है, दमन शक्ति का प्रयोग करना पड़ता है, जिस कारण कई बार नागरिकों को शारीरिक क्या हानि भी पहुँचती है। तो इसलिए हमें क्या है, सारे काम हमें शांति से करने चाहिए। शांति के द्वारा ही हम जो हमारी लाइफ में कठोर से कठोर अगर कोई हमें मतलब हमें किसी चीज़ का सामना भी करना पड़ता है, कोई मुसीबत भी आ जाती है, तो हम शांति के द्वारा उस समस्या क्या क्या हल कर सकते हैं। थैंक्स बेटे, हैव ए नाइस डे.